हेलो स्टूडेंट्स, एज यूजुअल मैं हूं मनीष शंकर तिवारी और आप लोग देखना शुरू कर चुके हैं e-Classes by Manish sir. परीक्षाओं की तैयारियां इस समय आप लोगों की ज़ोर शोर पर होंगी। पिछला जो क्लास टेंथ का मॉडल पेपर मैंने सोशल साइंस के लिए डाला था उसको आप लोगों ने बहुत अच्छे से देख लिया होगा, समझ लिया होगा और क्वेश्चन आंसर सॉल्व किए भी होंगे, उसका पीडीएफ भी डाउनलोड किया होगा। इसके अलावा परीक्षा आसान सीरीज़ के चारों सब्जेक्ट्स हिस्ट्री, ज्योग्राफी, Economics और पॉलिटिकल साइंस, इनके भी पीडीएफ डाउनलोड कर लिए होंगे, नोट्स देख लिए होंगे। आप लोगों को एक बात बता दूं मैं कि अब पूरी किताब पढ़ने का टाइम तो है नहीं है, तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स जिन्होंने अपने नोट्स बनाए होंगे, अब उन नोट्स को याद कीजिए। रिवाइज कब करोगे आप? रिवीजन तभी हो सकता है जब आप सारे नोट्स बनाए हों, और यदि नोट्स नहीं बनाए हैं तो प्रॉब्लम है कि सर अब हम क्या करें। तो इसका सॉल्यूशन ये है, परीक्षा आसान, उसके नोट्स उठाइए और टिक लगाते जाइए कि हाँ ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, संसाधन हो गया, संसाधन के प्रकार हो गए। इस तरह से चीज़ों को आपको क्लिक करते हुए चलना पड़ेगा ताकि लास्ट डे एग्जाम के जस्ट पहला वाला दिन 25 तारीख को आप लोग बहुत अच्छे से एक बार रिवाइज कर सको और कंप्लीट काम कर सको। आज मैं आपको इस वीडियो में चार अंक का एक महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आ रहा हूं। यदि आप पूरे चार अंक लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखें। जी हाँ, मानचित्र अंकन हम लोग आज विचार करेंगे, आज हम लोग चर्चा करेंगे मानचित्र अंकन पर कि किस तरह से चार अंक लेना है। कक्षा 10 में ज्योग्राफी का जो खनिज संसाधन एवं विनिर्माण उद्योग वाला चैप्टर है, उस चैप्टर में से चार अंक के नक्शे आना है। नक्शे के लिए तीन मैप उस अध्याय में बने हुए हैं, उन्हीं तीन मैप में से आठ चीज़ें पूछी जाएंगी अथवा करके। उन चार को आपको मैप में, भारत के नक्शे में दर्शाना है और चार अंक हासिल कर लेना है। ये चार अंक आपसे चूकना नहीं चाहिए। इसकी तैयारी करना हो तो चलिए हम शुरू करते हैं। चलिए, samajik vigyan की तैयारी का क्वेश्चन नंबर 20 जो है वो होगा आपका मानचित्र अंकन का, और उस मानचित्र अंकन में आपको आउटलाइन मैप दिया रहेगा क्वेश्चन पेपर के साथ में, जिसमें भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश उसमें दिखाई देंगे। अब आपको ये बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि भारत में कुल कितने स्टेट हैं, 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और साथ में नक्शे में आपको आंख बंद करके ये पता होना चाहिए कि कौन सा स्टेट किस जगह पर है। इसकी तैयारी आपको करना ही पड़ेगा। तो आपको इसकी तैयारी करना हो तो उसके लिए आपको देखना पड़ेगा पंजाब, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, PHU, ये ऊपर ये स्टेट नहीं है। अब लद्दाख और लद्दाख और जम्मू कश्मीर जो है ये लद्दाख वाला एरिया एंड ये जे एंड के वाला एरिया, ये अब यूनियन टेरिटरी हो गए हैं। तो पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तराखंड के नीचे है उत्तर प्रदेश और यहाँ पर पंजाब के नीचे है हरियाणा। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य, राजस्थान के नीचे है गुजरात। ठीक है, गुजरात के नीचे आ जाता है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के नीचे कर्नाटक, कर्नाटक के नीचे केरल, केरल के बाजू में तमिलनाडु, उससे ऊपर आंध्रा, आंध्रा से ऊपर तेलंगाना, तेलंगाना के ऊपर आप जाते हैं तो छत्तीसगढ़ आता है, छत्तीसगढ़ के जस्ट बाजू में उड़ीसा, उड़ीसा के ऊपर उत्तर में कौन सा स्टेट है? झारखंड, झारखंड के बगल में वेस्ट बंगाल, और झारखंड के ऊपर है बिहार, और इधर आते हैं हम तो सिक्किम, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, त्रिपुरा, मिजोरम, इस तरह से स्टेट्स, और ये बीच में हमारा आ जाता है एमपी मध्य प्रदेश। तो ये स्टेट्स के नाम आपको याद होना चाहिए बहुत अच्छे से। इसके बाद आप लोग इस मानचित्र को बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए ठीक है, आगे देखते हैं। अब हम सबसे पहले तो आपको महत्वपूर्ण खनिज वाला नक्शा सॉल्व करना है। तो ये स्क्रीन पर आपको इतने सारे नाम दिख रहे हैं। देखो अभ्रक कहाँ कहाँ पाया जाता है ये दिख रहा है हमको, बॉक्साइट कहाँ कहाँ पाया जाता है, लौह अयस्क की कुल तेरह खाने हैं। लौह अयस्क के क्षेत्र की बात करें तो एक दो तीन चार क्षेत्र हैं। मैग्नीज सात पॉइंट्स दिए हुए हैं और लौह अयस्क निर्यातक पत्तन में चार पॉइंट्स दिए हुए हैं। यानी कुल चीज़ें हैं अपनी कौन कौन सी, यहाँ नीचे देखें तो एक लौह अयस्क क्षेत्र देखना है, लौह अयस्क की खाने देखना है दूसरा, तीसरा पत्तन, चौथा मैग्नीज क्षेत्र, पांचवा बॉक्साइट वाला और छठवां अभ्रक वाले एरिया। इनको हमको देखना है कि ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ कहाँ पर हैं। तो ये देखते हैं हम महाराष्ट्र और गोवा की पट्टी। तो ये हम देख रहे हैं यहाँ पर, ये हमारा है महाराष्ट्र, इसको आप ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा, महाराष्ट्र है यहाँ पर। और महाराष्ट्र के नीचे जस्ट ये ये छोटा सा जो हिस्सा दिख रहा है ये गोवा का हिस्सा है, तो ये गोवा हो गया, तो महाराष्ट्र गोवा की पट्टी में हो गया। इसके बाद आता है कर्नाटका पट्टी, तो कर्नाटक का भी दक्षिणी कर्नाटका वाला हिस्सा है, यहाँ पर ये पाया जाता है। लौह अयस्क का भंडार है, पूरे क्षेत्र में लौह अयस्क हैं। इसके बाद उड़ीसा झारखंड पट्टी, उड़ीसा झारखंड पट्टी की बात आएगी तो आपको झारखंड और उड़ीसा की बॉर्डर पे एक सर्किल बना देना है। और अंत में आएगा दुर्ग बस्तर चंद्रपुर की पेटी, जहां पर आपको चंद्रपुर यानी महाराष्ट्र और दुर्ग बस्तर यानी छत्तीसगढ़। तो महाराष्ट्र की पूर्वी, महाराष्ट्र की जो पूर्वी बॉर्डर है इस पर भी आप अगर गोला लगा देते हैं तो आपका आंसर पूरा हो जाता है। तो ये लौह अयस्क क्षेत्र चार हैं, इन चीज़ को आप याद रखिएगा, इन पॉइंट्स को। अब आता है महत्वपूर्ण लौह अयस्क खाने कहाँ कहाँ पर हैं। तो सबसे पहले नाम दिया हुआ है रत्नागिरी, रत्नागिरी महाराष्ट्र में है, ये आप याद रखिएगा। और चूंकि आपको अगर लौह अयस्क के क्षेत्र पता है, महाराष्ट्र गोवा पट्टी यानी इस पट्टी से आपको बाहर नहीं जाना है, तो रत्नागिरी इस पट्टी का उत्तरतम बिंदु हो जाता है और दक्षिणतम हो जाता है गोवा। तो महाराष्ट्र में एक ही पॉइंट है रत्नागिरी, और इसके बाद आ जाता है गोवा। अब आता है कुद्रेमुख। यहाँ पर एक बात ध्यान रखिए कि कुद्रेमुख जो है ये एक महत्वपूर्ण खदान है और संसार का सबसे बड़ा निक्षेप भी माना जाता है ये, और सबसे अधिक भंडार भी इसी क्षेत्र में है। तो ये तीसरे नंबर पर ये दिख रहा है आपको, ये कुद्रेमुख यहाँ पर है, ये आपको यहाँ पर दिख रहा है कुद्रेमुख 3 नंबर। 4 नंबर पे चिकमंगलूर, कुद्रेमुख से जस्ट बाजू में लगा हुआ, और तुमकुरु जो है थोड़ा ऊपर पूर्व की तरफ। इसके बाद हम देखते हैं चित्रदुर्ग और बेल्लारी। तो इस तरह से ये पॉइंट्स आ जाते हैं आपके कर्नाटका के। परीक्षा में सिर्फ पॉइंट्स दिए रहेंगे, स्टेट्स के नाम नहीं दिए रहेंगे। इसके बाद हम आते हैं अगले बिंदु पर। तो ये देखिए आप 8वां नंबर बैलाडीला यानी बस्तर की एरिया की बात हो रही है। ये दुर्ग, बस्तर, चंद्रपुर वाले कोयला वाले लौह अयस्क क्षेत्र में जो महत्वपूर्ण कोयला खदान दक्षिणतम में स्थित है वो है बैलाडीला। बैलाडीला छत्तीसगढ़ का दक्षिणतम बिंदु आप क्लिक कर दीजिएगा, और चंद्रपुर महाराष्ट्र का वही कोना पकड़ लेंगे आप, जो छत्तीसगढ़ और तेलंगाना का जो ट्रायंगल बनता है वहाँ पर आपको चंद्रपुर मिल जाएगा। दुर्ग छत्तीसगढ़ में है। केंदुझर नाम से ही आपको समझ में आ जाना चाहिए, केंदुझर, मयूरभंज ये जो हैं उड़ीसा के क्षेत्र होंगे, और एक आ गया 13वां गोवा। अब आप देखिए दूसरे नंबर पर क्या दिया है, गोवा, और 13वें नंबर पर दिया है गोवा। अब एग्जाम में यदि आपको गोवा की जगह पर लिखा आ गया कि नक्शे में गोवा दर्शाएं, आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे और फट से 2 नंबर वाला बिंदु लगा लेंगे। तो बहुत ध्यान से देखिएगा कि गोवा लिखा है या गुआ लिखा है। यदि गुआ लिखा है तो उड़ीसा और झारखंड की बॉर्डर पे आपको उसको दर्शाना होगा। क्लियर हो गया ये चीज़। इसमें महत्वपूर्ण यही है, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें जो आएंगी, एक तो इससे यदि आपको लोह अयस्क खाने पूछता है तो एक कुद्रेमुख महत्वपूर्ण है यहाँ पर। इसके बाद मैंने आपको बताया गुआ, एक ये बैलाडीला भी इंपॉर्टेंट है, और ये जो नाम है चंद्रपुर, इसी से मिलता जुलता एक नाम आएगा आगे चंद्रपुरा, उसमें भी कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है। चल, चलिए आगे बढ़ते हैं, जैसे वो नाम आएगा मैं आपको याद दिला दूंगा कि लौह अयस्क खान वाला चंद्रपुर और उस चंद्रपुरा में क्या अंतर है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, लौह अयस्क निर्यातक पत्तन यानी वे बंदरगाह जहां से लौह अयस्क का निर्यात होता है। तो मार्मा गोवा जैसे कि नाम से ही लग रहा है कि ये गोवा का बंदरगाह है। मंगलुरु यानी कुद्रेमुख जहां पर है, यहीं पर कुद्रेमुख है, चिकमंगलूर है, ये यहाँ पर स्थित हैं, ऊपर बेल्लारी है। फिर यहाँ पर पूर्वी तट पर विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम के लिए ये वाला है चंद्रपुर, बैलाडीला, दुर्ग वाले एरिया से आता है लौह अयस्क निर्यात, लौह अयस्क निर्यात करने के लिए, और पारादीप उड़ीसा का जो बंदरगाह है वह यहाँ के लिए है, इस क्षेत्र के लिए, उड़ीसा और झारखंड की पट्टी वाला क्षेत्र से जो लौह अयस्क आता है वो पारादीप से जाता है। तो दो पूर्वी क्षेत्र के हो गए बंदरगाह और दो पश्चिमी क्षेत्र के हो गए, यानी पश्चिमी तट के हो गए। मारमा गोवा, मंगलूर मा मा से दोनों हैं और पारादीप। अब भारत के नक्शे में आपको इस चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा कि गोवा बिल्कुल जस्ट पॉइंट पर अगर मारमा गोवा आता है तो विशाखापट्टनम एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, दर्शाइए। पारादीप भी पूछा जा सकता है, तो आप इसमें ध्यान रखिए। पारादीप उड़ीसा में है, आपको स्टेट्स का नाम पता होगा तो आप क्लिक आसानी से कर देंगे। यदि बंदरगाह पत्तन आता है तो ध्यान रखिएगा उसको नक्शे के बीच में मत दर्शा देना, क्योंकि पत्तन या बंदरगाह नाम आता है तो वह समुद्र और भारतीय स्थल सीमा पर ही होगा, ना तो समुद्र के बीचों बीच होगा ना ही भारत के बीचों बीच होगा, वह किनारे पर ही होगा। तो इसलिए पारादीप उड़ीसा के किनारे पर है। हाँ, थोड़ा ऊपर नीचे यदि आपका निशान लग भी जाता है तो टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं। मैग्नीज, मैग्नीज भंडार के लिए गोवा, एज यूजुअल गोवा आपको याद हो गया होगा। गोवा, मारमा गोवा महाराष्ट्र के दक्षिणतम बिंदु में गोवा स्थित है, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। ये पूरा महाराष्ट्र कहलाता है, ये वाला एरिया, ये महाराष्ट्र और इसके सदर्न पॉइंट पर ये स्थित है। इसके बाद शिवमोग, शिवमोग कर्नाटक में है। फिर आता है नागपुर महाराष्ट्र में है, भंडारा महाराष्ट्र, बालाघाट ऊपर है थोड़ा सा इसके मध्य प्रदेश में, सुंदरगढ़ उड़ीसा में आ जाएगा, केंदुझर भी उड़ीसा में आ जाएगा। तो ये सात पॉइंट आ गए। इन सात पॉइंट में एक पहला पॉइंट गोवा का स्टेट का हो गया, दूसरा पॉइंट हो गया कर्नाटका स्टेट का, तीसरा और चौथा पॉइंट महाराष्ट्र स्टेट के, पांचवा पॉइंट जो है बालाघाट मध्य प्रदेश का, बालाघाट भी एग्जाम में आ सकता है। इसके अलावा मुझे इसमें कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं दिख रहा है। इसके बाद बॉक्साइट पर आते हैं हम। बॉक्साइट में कटनी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नया पूछा जा सकता है कटनी कहाँ स्थित है भारत में, तो कटनी इस जगह पर स्थित है, मध्य में कहीं पर भी भारत के नक्शे के सेंटर में लगा दो आप कटनी, मान लिया जाएगा। अमरकंटक मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की बॉर्डर पे आ जाएगा और उसी के जस्ट नीचे मैकल की पहाड़ियाँ आ जाएंगी और बिलासपुर उसके थोड़ा सा बाजू में ट्रायंगल बनाते हुए, यानी यदि हम देखें कटनी, अमरकंटक और बिलासपुर एक ही सीध में लगभग आते हैं। इसके बाद कोरापुट जो है वह उड़ीसा का एक पॉइंट है जहां पर बॉक्साइट पाया जाता है। अभ्रक, अभ्रक के लिए हम देखते हैं अजमेर और बेवर एक दूसरे से लगा हुआ है, ये नया नाम है बेवर, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं यदि आपको कंफ्यूज करना हो तो। बेवर कहाँ है, तो जहाँ अजमेर है उसी के आसपास भी आप क्लिक कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। गया बिहार और हजारीबाग झारखंड। तो ये जब भी अयस्क की बातें आए, बिहार से संबंधित कोई स्टेट, बिहार स्टेट से संबंधित कोई पॉइंट होगा तो वो झारखंड से लगे हुए एरिया में यहीं पर ही आप उसको कहीं पर डिनोट कर दीजिए, आपको नंबर मिल जाएंगे। तो इस तरह से हमने मैग्नीज, बॉक्साइट, अभ्रक और लोहा के बारे में इस मैप में बहुत अच्छे से देख लिया और समझ लिया इन पॉइंट्स को।
अब आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। अब दोबारा यदि आप इसको देखना चाहते हो तो इस वीडियो को भी अगर आप लगातार देखते रहते हैं तो आपको समझ में आने लगेगा कि हाँ किस पॉइंट्स को कहाँ रखना है। क्यों? क्योंकि यदि आपने एक बार इसको विजुअली देख कर लिया, आंखों से देख के, और इसको आंखों में एक तरह से आपकी मेमोरी में इसको आपने छाप लिया, तो आपको अचानक याद आ जाएगा कि यस, एक पॉइंट अजमेर, अभ्रक अजमेर में आता है तो अजमेर यहाँ पर है, राजस्थान में इस पॉइंट पर है। गया बिहार में है, हजारीबाग झारखंड में है। ये याद होना चाहिए। यदि आपको स्टेट का नाम तो याद करना पड़ेगा कि कौन सा खदान, कौन सा क्षेत्र किस स्टेट में है, तो आपको आसानी हो जाएगी। अब परंपरागत ऊर्जा स्रोत की हम बात करते हैं कि परंपरागत ऊर्जा स्रोतों में कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस, इनकी स्थितियां कहां-कहां पर हैं। तो ये यहाँ पर तो पॉइंट सीधा-सीधा दिख रहा है कि नंबर एक दामोदर नदी घाटी, ये वाला एरिया जो है नंबर एक का, ये दामोदर नदी घाटी का है। ये सोन नदी दो पॉइंट यानी अमरकंटक के वहाँ पर ये सोन नदी घाटी है। और इसके बाद टर्शरी, ये महत्वपूर्ण है, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद महानदी, नेवेली, ये भी एक नया पॉइंट है, ये भी आपको कंफ्यूज करने के लिए डाला जा सकता है कि दक्षिण में नेवेली की खदानें यहाँ पर कोयला की पाई जाती हैं। इस तरह से आप लोग देख लीजिए, इसमें महत्वपूर्ण नेवेली है, बाकी चीज़ें तो आपको जाएंगी। टर्शरी और नेवेली जो नए नाम आए तो टर्सरी यानी वह सात सेवन सिस्टर्स वाले एरिया में, असम में खासकर, और नेवेली यानी तमिलनाडु में। इसके बाद आते हैं हम कोयला की खदानें। ग्यारह कोयला खदानें हैं, इन ग्यारह कोयला खदानों की हम बात करते हैं। इसमें नेवेली तो ये है ही एक नंबर, ये आपको जहां पर पॉइंट वन लिखा दिख रहा है। इसके बाद सिंगरैनी, देखो सिंगरौली और सिंगरैनी में अंतर है, दो नंबर पे सिंगरैनी है और पाँच नंबर पे सिंगरौली है, कंफ्यूज मत होइएगा। गोवा और गोवा वाली बात आ गई यहाँ पर। गोवा कहाँ पर है? गोवा इस पॉइंट पर है यहाँ पर, और गोवा कहाँ पर है? गोवा ये झारखंड और बिहार के पॉइंट पर है, यहाँ पर गोवा है। और गया कहाँ पर है? गया थोड़ा इसके ऊपर है, यहाँ पर गया है। तो गया, गोवा, गोवा नाम से कंफ्यूज मत होइएगा। सिंगरैनी, सिंगरैनी जो है वो इस जगह पर है, कहाँ पर? ये पॉइंट है, चार स्टेट्स का पॉइंट है मिला जुला, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश का जो मिलाप बिंदु है लगभग वहां पर सिंगरैनी है, ध्यान रखिएगा। और तलचर उड़ीसा, तलचर जो है वह उड़ीसा में आएगा, कोरबा छत्तीसगढ़, सिंगरौली मध्य प्रदेश, सिंगरौली मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ यूपी के बॉर्डर के पास में है। बोकारो झारखंड, झरिया झारखंड और रानीगंज पश्चिम बंगाल। रानीगंज भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसके बाद जजी, नजीरा और मैकुम, ये नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स में पाए जाते हैं, जिसमें तीनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, जजी, नजीरा और मैकुम। इनको आप ध्यान रखिएगा कि जजी, नजीरा, मैकुम असम में या सेवन स्टेट्स वाले जो नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स हैं वहाँ पर कहीं भी आप पॉइंट लगा दीजिए, आपको नंबर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर कोयला खदानों में आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। सिंगरैनी एक हो गया और दूसरा हो गया सिंगरौली, इसमें आप कंफ्यूज ना हो, या दोनों पॉइंट भी पूछ सकते हैं। यदि दोनों आ गए तो, तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि सिंगरैनी जो है वह चार राज्यों की बिल्कुल सीमा पर है और सिंगरौली दो राज्यों की सीमा पर है। लेकिन यदि सिंगरैनी पूछ लिया तो आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे कि यार कहीं सिंगरौली तो नहीं है इसमें, तो कंफ्यूज मत होइएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, परंपरागत तेल क्षेत्र एक इंपॉर्टेंट बसीन, दूसरा मुंबई हाई। मुंबई हाई थोड़ा सा नीचे है, बसीन थोड़ा सा ऊपर, इसको बेसिन भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। मुंबई हाई कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है लेकिन ये नहीं आया है, इसलिए तेल क्षेत्र में बसीन अगर पूछ लिया तो इंपॉर्टेंट है। मुंबई हाई वाले एरिया पे ही आप यदि क्लिक कर देते हैं तो भी बसीन में अंक आपको मिल जाएंगे। अंकलेश्वर गुजरात, कलोल भी गुजरात, शिव सागर पहुंचते हैं, फिर ये एक नया नाम है। अब यदि आपको शिव सागर लिखा भी आ गया, इस शिव सागर लिखा ये ना लिख के यदि केवल ऐसा लिख दिया शिव सागर, तो आप कहाँ पहुँचेंगे? समुद्र के किनारे इधर पहुंचेंगे, जबकि ये समुद्र से इसका कोई लेना देना नहीं है। ये आसाम और अरुणाचल प्रदेश के पास का एक पॉइंट है, एक बिंदु है, ठीक है ना। तो शिव सागर पर भी आप कंफ्यूज मत होइएगा। शिव सागर के लिए आपको असम जाना पड़ेगा, सेवन स्टेट्स की तरफ दौड़ लगाना पड़ेगा। मोरन, डिगबोई, नहरकटिया ये यहाँ पर है। अब ये देखिए तेल क्षेत्र कहाँ पर है, पूरे भारत में चार तो यहाँ पर है, गुजरात और महाराष्ट्र में चार, और चार जो है इस एरिया में, सेवन स्टेट वाले एरिया में। क्लियर। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो तेल क्षेत्र में कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। मुंबई हाई आ जाए या बेसिन आ जाए, एक ही पॉइंट लगाना है आपको। अंकलेश्वर या कलोल आ जाए, एक ही जगह लगा देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा सा ऊपर नीचे, इसलिए आप उसमें भी कंफ्यूज मत होइएगा। थोड़ा सा पॉइंट यानी अंकलेश्वर और कलोल गुजरात में और मुंबई हाई और बसीन महाराष्ट्र में, पॉइंट थोड़ा सा यानी एक ही जगह भी लगा देंगे तो दिक्कत नहीं है। और ऐसे ही शिवसागर, मोरन, डिगबोई, नहरकटिया चारों भी आ जाते हैं और कोई एक बिंदु पर आप लगा देते हैं तो भी आपका वह आंसर सही होगा। क्लियर। अब हम देखते हैं ये क्षेत्र मुख्य सुरक्षित प्राकृतिक गैस वाले क्षेत्र। तो ये एग्जाम में आने की संभावना न्यूनतम होती है कि कौन सा ये एरिया है, बिल्कुल इस पर टेंशन ना लें। एक राजस्थान का एरिया है ये वाला, नंबर एक राजस्थान, नंबर दो गुजरात, नंबर तीन वो बसीन और मुंबई हाई वाला, नंबर चार नेवेली क्षेत्र पे है और नंबर पाँच ये जो है ये सेवन स्टेट्स का लास्ट पॉइंट हो गया, ठीक है ना। इसके बाद हम आगे आते हैं, महत्वपूर्ण एरिया हमारा है। इसके बाद अगला परंपरागत स्रोत में हजीरा विजयपुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन, ये आपको नक्शे में दर्शाने को आ सकती है। मेन यही आएगी, सिर्फ H V J gas pipeline को दर्शाइए, बाकी कुछ नहीं आएगा। पॉइंट्स में दिया जरूर है, एक क्वेश्चन आ सकता है, तो एच वी जे को लेकर आप कंफ्यूज ना हो। एक पॉइंट ये है तीनों, यानी एच फॉर यहाँ पर आ जाएगा, एच के लिए हजीरा, दो नंबर विजयपुर और तीसरा है जगदीशपुर। तो ये इस तरह से गैस पाइपलाइन आप केवल हाथ से इस तरह से आप बना दीजिए। गुजरात, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश तीन ही स्टेट शामिल होना चाहिए। चौथे स्टेट्स में यदि आपका पेन जाता है तो आपके नंबर कट जाएंगे, ध्यान रखिएगा। गुजरात से शुरू होगा और गुना जिले से होते हुए जगदीशपुर तक उत्तर प्रदेश में चला जाएगा। बाकी फिर ये आगे बढ़ता है तो ये चौथे नंबर पे अंता, यहाँ आ जाता है तो आंवला से बबराला होते हुए ये पहुँच जाता है दिल सॉरी आंवला, आंवला से बबराला, बबराला से होते हुए पहुँच जाता है दिल्ली। दिल्ली के बाद में ये नीचे जाता है गुरुग्राम और गुरुग्राम के ऊपर चला साहिबाबाद और इधर जाता है सोनीपत, साहिबाबाद आ गया और नीचे बाकी तीन स्टेट्स तीन पॉइंट्स ही आ जाते हैं, बड़ोदरा, झाबुआ और औरैया। लेकिन ये पूरा याद करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। एच बी जे में केवल और केवल पूछा जाएगा आपको ये पॉइंट्स, पॉइंट वन, पॉइंट टू और पॉइंट थ्री को मिलाने के लिए आप इस तरह से पेंसिल उठा के और ऐसा भी लाइन खींच देते हैं, आपको पूरे अंक मिल जाएंगे। ओके, अब अपन बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर, अगले मानचित्र चित्रण पर, ऊर्जा संयंत्रों के बारे में। आपको पता है ऊर्जा संयंत्र कितने प्रकार के होते हैं? ऊर्जा संयंत्र दो प्रकार के होते हैं, एक आणविक ऊर्जा संयंत्र और दूसरा तापीय ऊर्जा संयंत्र। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आणविक ऊर्जा संयंत्रों की, जो कि संख्या में बहुत कम होते हैं, छः। काकरापारा जो कि कहाँ पर है? गुजरात में, नक्शा देख के आपको समझ में आ जाना चाहिए। तारापुर जस्ट उसके नीचे महाराष्ट्र में, कैगा कर्नाटका, कलपक्कम तमिलनाडु, नरोरा उत्तर प्रदेश और रावत भाटा राजस्थान। इसमें जनरली क्या है, तारापुर, रावत भाटा, कलपक्कम सारे इंपॉर्टेंट है। वैसे तो ये कोई सा भी पूछा जा सकता है। अभी प्री बोर्ड में रावत भाटा शायद पूछ लिया था, उसके पहले तारापुर पूछ लिया था। तो ये छः के छः आणविक ताप विद्युत गृह जो है, आणविक ऊर्जा संयंत्र हैं, ये आप याद रखिए। और ये एक सर्किल में है, देखिए इस तरह से, ये नक्शे में आप देखिए इस तरह से अर्धचंद्र बना रहे हैं, ये ये बना रहे हैं ना अर्धचंद्र, ये अर्धचंद्र बनाते हुए इस तरह से ये स्थित हैं। तो अब ये अर्धचंद्र याद रखिए आप। अब सीरियल आप इनका अलग अलग अपने हिसाब से याद रख लीजिएगा। अर्धचंद्र की बात जब हम करते हैं तो यह आ गया नरोरा, यह आ जाएगा रावत भाटा, इसके बाद आ जाएगा काकरापारा, उसके नीचे आ जाएगा तारापुर, उसके नीचे आ जाएगा कैगा और नीचे आ जाएगा कलपक्कम। अब आप अपना शॉर्टकट टिक्स बना लीजिए, नराका ताकैक, नराका ताकैक, और इस तरह से आप सर सेमी सर्कुलर मोशन में चले जाइएगा, ठीक है ना। लेकिन किसी भी पॉइंट्स को दर्शाने के लिए आपको उसके स्टेट का नाम रटा होना चाहिए। काकरापारा जैसे ही नाम आए गुजरात आपको याद होना चाहिए, तारापुर जैसे ही नाम याद आए महाराष्ट्र याद आना चाहिए, कैगा जैसे ही याद आए कर्नाटक याद आना चाहिए। तो उसमें क्या रहता है कि जो स्टेट आपको या, नाम याद आएगा उस स्टेट में आप जैसे ही क्लिक कर देंगे, कहीं पे भी किसी भी बिंदु पर आप क्लिक कर देते हैं तो आपकी भावनाओं पर भी कई बार वैल्यूएशन हो जाता है और अंक मिल जाते हैं। इसके बाद हम आते हैं तापीय विद्युत संयंत्र, बहुत सारे हैं, तापीय विद्युत संयंत्र पूछे कम जाते हैं, लेकिन फिर भी आपकी सुविधा की दृष्टि से यहाँ लिखे हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको चीटिंग करा रहा हूँ कि चीटिंग ये कि यहाँ पर स्टेट्स के नाम दिए हुए हैं दिल्ली, जबकि एग्जाम में स्टेट्स के नाम नहीं आएंगे, सीधा पॉइंट पूछा जाएगा कि कौन सा कहाँ है। तो दिल्ली यहाँ पर स्थित है, फिर फरीदाबाद, गांधीनगर, साबरमती, ध्रुवरन, अहमदाबाद, वानकबाड़ी और उकई, ये गुजरात के थर्मल पावर प्लांट हैं। महाराष्ट्र के थर्मल पावर प्लांट ये आ गए, ट्रॉम्बे, उरण, परली, भुसावल, नासिक, कोरली, चंद्रपुर। इसके बाद में तमिलनाडु के तूतीकोरिन, नेवेली, इन्नोर, आंध्र प्रदेश का विजयवाड़ा और तेलंगाना का कोट्टागुड़म, रामागुंडम, ओडिशा में तलचर, पश्चिम बंगाल में कोलकाता, संथालडीह और दुर्गापुर, असम में बोगईगांव और नामरूप, बिहार में बरौनी, इसके बाद झारखंड में चंद्रपुरा। जैसा कि मैं आपको बता रहा था यहाँ पर कि ये जो है ये नाम दिया हुआ है चंद्रपुरा कहाँ है? झारखंड में है, जबकि चंद्रपुर कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। तो अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है। कंफ्यूज क्रिएट करने वाले कौन कौन से नाम आ गए? एक आ गया गोवा, फिर दूसरा आया गुआ, फिर तीसरा आया गया, फिर आया अगला नाम सिंगरैनी, सिंगरैनी, फिर आया सिंगरौली, ध्यान रखिएगा सिंगरौली, और अब आया है चंद्रपुर, ध्यान रखिएगा चंद्रपुर और चंद्रपुरा। चंद्रपुरा कहाँ पर है? झारखंड में है। ये सिंगरौली और सिंगरैनी वाला चक्कर भी जो है इस पॉइंट पर है, ये यहाँ पर सिंगरौली, ये बीसवां बिंदु दिख रहा है ना, यहाँ पर सिंगरैनी, ध्यान रखना, ठीक है ना। अब अपन देखते हैं मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़, सॉरी पहले देख लेते हैं छत्तीसगढ़ में कोरबा, मध्य प्रदेश में सतपुड़ा, अमरकंटक और सिंगरौली, इसके बाद उत्तर प्रदेश में हरदुआगंज, पनकी, परीछा और रिहंद, ये ताप विद्युत संयंत्र है। तो अब इसमें आपको कंफ्यूज करने के लिए पूछ सकते हैं, दिल्ली पूछ सकते हैं आपसे, दिल्ली बता दीजिएगा, गांधीनगर पूछ सकते हैं, साबरमती, अहमदाबाद, एक ही पॉइंट दर्शा देंगे इन तीनों के लिए, मान हो जाएगा। लेकिन ये पता होना चाहिए कि इनको दर्शाना किस स्टेट में है। अब आपसे पूछा है गांधीनगर और आप उसको असम में दर्शा देंगे यहाँ पर बिंदु लगा के, और आप लिखते हैं गांधीनगर, तो आपको जीरो नंबर मिल जाएंगे। तो ऐसा नहीं करना है। गांधीनगर के लिए आपको याद होना चाहिए कि गुजरात स्टेट की कैपिटल है, राजधानी है, गुजरात में ही लगाना है। तो ये थोड़े सी चीज़ें आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि स्टेट याद होना चाहिए आपको कि कौन सा पॉइंट किस स्टेट में है। इसके बाद आपके लिए सब कुछ बहुत आसान हो जाता है। इस तरह से ऊर्जा ताप संयंत्र आप लोग देख लेते हैं। अब मानचित्र के संबंध में आपको एक गृह कार्य दिया जा रहा है, उस गृह कार्य को आप करिएगा। ये रहा आपके सामने आपका गृह कार्य। ये देखिए, मैंने थोड़ा सा कंफ्यूजन के हिसाब से आपको बताया है। आपको दर्शाना है ये अथवा अथवा ये। तो चंद्रपुरा कहाँ पर है, गुआ, इन्नौर और शिवसागर, ये मैप में दर्शाना है। कलपक्कम, बसीन, हजीरा, विजयपुर, जगदीशपुर गैस पाइपलाइन और तारापुर, इनको आपको मैप में रेखांकित करना है, मानचित्र अंकित करना है कि ये बिंदु मैप में कहाँ पर है। तो ये तो हो गया 4 नंबर का मानचित्र। 20वें क्वेश्चन में आएगा आपको मानचित्र, उसको अंकित करना है। आप बहुत अच्छे से इसको कर लेंगे। मानचित्र हल करते समय आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है, मानचित्रों में जितनी भी जगह दी हैं उनको अपनी आंख में क्लिक कर लो। 32 मेगापिक्सल का कैमरा अपनी आंख में सेट कर लो और उसको आप क्लिक कर लो। हाँ, इस पे से याद आया, चलो एक कमेंट बॉक्स वाला होमवर्क में बताता हूँ। साइंस फील्ड का है, जनरल नॉलेज का है, जस्ट फॉर एंजॉय। हमारी आंख कितने मेगापिक्सल की होती होंगी, गूगल वूगल करके सर्च करके बताना मेरे को, ठीक है। तो आप अपने कमेंट बॉक्स में लिखना। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि आप अपने आँखों के कैमरे से तीनों नक्शों को, तीनों मानचित्रों को, तीनों मैप्स को छाप लीजिए। गुआ कहाँ है, चंद्रपुरा कहाँ है, इंदौर कहाँ है, नाहरकटिया, डिगबोई, मेकुम, मोरन, ये जो है एक एक स्टेट्स के वहीं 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 हैं। तो ये इतने नाम आते हैं तो एक ही बिंदु से कितने काम चल जाएंगे। इन चीज़ों के बारे में आप लोग थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लीजिए मेरे इस मैप के साथ में, डेफिनेटली आपके लिए वो सब कुछ बहुत आसान हो जाने वाला है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको 4 अंक गारंटेड मिल जाने वाले हैं पूरे के पूरे। तो आप लोगों को बहुत सारी शुभकामनाएं। मैप के पूरे 4 अंक हासिल करना है। इसके अलावा भी यदि आपको 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर अन्य क्वेश्चंस में किसी भी तरह का कोई डाउट्स हो, कोई कंफ्यूजन हो, कोई कॉन्सेप्ट की प्रॉब्लम हो, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। हम उसके लिए अलग से वीडियो बनाकर आपके अंक अच्छे आएँ, आपकी सफलता के लिए अलग कंटेंट तैयार कर देंगे। आप सफल हों, यही हमारा प्रयास है। यदि आप सफल होंगे तो ही हम सफल कहलाएंगे। चलिए, तब तक आप लोग देखते रहिए e-Classes By ManishSir और मुझे इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।